Australia के अंदर तारीख में पहली दफा टी ट्वेंटी सीरीज जीतने का गोल्डन चांस तो पाकिस्तान क्रिकेट टीम गंवा चुकी है, लेकिन इस वक्त पाकिस्तान वर्सेस ऑस्ट्रेलिया तीसरे टी ट्वेंटी मैच से पहले अगेन ये बातें की जा रही हैं कि in an ideal playing 11 Babar and Rizwan should not be the play a part of Pakistan cricket teams और they should not feature in the playing 11 of Pakistan cricket team. लेकिन क्या वाकई तीसरे टी ट्वेंटी मैच में इन दोनों खिलाड़ियों को टीम से बाहर कर दिया जाएगा? इसके ऊपर डिटेल्स आज के वीडियो में मैंने आपके साथ शेयर करनी है। नंबर टू, जेसन गिलेस्पी जो करंटली पाकिस्तान क्रिकेट टीम के हेड कोच हैं, रेड बॉल फॉर्मेट में भी और व्हाइट बॉल फॉर्मेट में भी जो गैरी क्रिस्टन थे उनके रिजाइन के बाद अबूरी हेड कोच के तौर पर जेसन गिलेस्पी आए, लेकिन अब ये कंफर्म हो चुका है कि जेसन गिलेस्पी की जो कल का मैच है वो लास्ट मैच होगा पाकिस्तान क्रिकेट टीम के साथ, और ना सिर्फ व्हाइट बॉल फॉर्मेट बल्कि जो टेस्ट फॉर्मेट है उससे भी जेसन गिलेस्पी की छुट्टी होने वाली है और आकिब जावेद पाकिस्तान क्रिकेट टीम के नए कोच बनेंगे। सो आकिब जावेद की जो अपॉइंटमेंट है वो कैसे हुई, इसके ऊपर जनाब जो इंफॉर्मेशन है वो मैंने आपके साथ शेयर करनी है। Then Pakistan versus Australia third T twenty match जिस ग्राउंड पर खेला जाना है, इस ग्राउंड के स्टैट्स क्या है, इस ग्राउंड की बाउंड्री डायमेंशंस क्या है, और यहां पर पाकिस्तान ने पहले कितने मैचेस खेले, कितने मैचेस जीते, और ऑस्ट्रेलियाई टीम यहां पर माजी में कितने मैचेस खेलकर कितने मैच जीत चुकी है और एवरेज स्कोर क्या है इस ग्राउंड का, ये वन बाय वन मैंने शेयर करना है। देन जनाब जो पिच रिपोर्ट है वो किस तरह की है और मौसम जो है वो कैसा बिहेव करेगा, कंडीशंस कैसी होंगी, ओवरकास्ट होंगी, बारिश अगर बरसेगी चूंकि क्लाउड कवर होगा तो कितने परसेंट तक जो बारिश है वो हो सकती है, ये सारी डिटेल्स जनाब वन बाय वन मैंने आपके साथ शेयर करनी है। लेकिन सबसे पहले आप सबसे गुजारिश है कि अगर आप इस चैनल के ऊपर नए हैं और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो जो है वो आप तक बर वक्त पहुंच सके। इसके अलावा जो कमेंट सेक्शन है वहां पर अपनी कीमती राय जो है उसका इजहार लाजमी करें, क्योंकि आपके जो कमेंट्स हैं वो मेरे लिए बड़े इंपॉर्टेंट हैं और मेरे जो पुराने व्यूवर्स हैं वो ये बात जानते हैं कि जो भी कमेंट आता है मैं उसको जनाब रिस्पॉन्ड करता हूं तमीज के दायरे में रहकर। अगर कोई क्रिटिसाइज भी करता है और अगर कोई मेरी तसीह भी करता है तो मैं उसके ऊपर अमल भी करता हूं। इसके अलावा हमारा ये चैनल चूंकि शैडो बैन का शिकार होता हुआ नजर आ रहा था तो मैंने आपको सपोर्ट जाहिर करने का कहा और आपने बड़ा अच्छा जनाब रिस्पॉन्स दिया। इस रिस्पॉन्स को हमने कंटिन्यू करना है। कमेंट सेक्शन के अंदर ये वीडियो आप कहां से, किस इलाके से देख रहे हैं वो शेयर करें। इसके अलावा वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा जो अपने दोस्त अहबाब आपके क्रिकेट व्लॉग्स देखते हैं उनके साथ ये वीडियो जो है वो आप शेयर कर सकते हैं। अब आते हैं जनाब Pakistan versus Australia third T twenty match और होबार्ट के अंदर ये मैच खेला जाएगा। और तारीख अगर होबार्ट की देखी जाए टी ट्वेंटी क्रिकेट के हवाले से तो यहां पर टोटल तेरह मैचेस अब तक खेले जा चुके हैं और इन तेरह मैचेस में से जनाब जो ऑस्ट्रेलियाई टीम है उन्होंने चार मैचेस जीते, जबकि यहां पर जो जनाब आठ मैचेस खेले गए हैं, नौ मैचेस टोटल, वो टूरिंग जो टीम्स थी यानी कि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप ट्वेंटी ट्वेंटी टू का जो क्वालिफायर राउंड था वो होबार्ट क्रिकेट स्टेडियम में खेला गया था और एक मैच जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का जनाब टॉप टेन जो सुपर टेन राउंड है उसका शेड्यूल किया गया था जिम्बाब्वे वर्सेस साउथ अफ्रीका यहां पर, और यह मैच बारिश की नजर हो गया था। सो ओवरऑल यहां पर तेरह मैचेस शेड्यूल हुए, बारह मैचेस जो हैं वो कंप्लीट हुए। इन बारह मैचेस में से ऑस्ट्रेलियाई टीम ने इस ग्राउंड पर टोटल चार मैचेस खेले और चारों मैचेस ऑस्ट्रेलियाई टीम अब तक जीत चुकी है। पहले तीन मैचेस यहां पर इन्होंने जीते और फिर जो इस ग्राउंड पर फरवरी में Australia versus West Indies last T twenty match खेला गया था वो भी ऑस्ट्रेलियाई टीम ने जीता था और ये मैच हाई स्कोरिंग मैच था। दोनों टीमों ने यानी कि बैटिंग फर्स्ट करते हुए ऑस्ट्रेलिया ने दो सौ से ज्यादा रन फट्टे के ऊपर लगाए थे और चेज करते हुए जो वेस्ट इंडीज की टीम है वो भी दो सौ से ज्यादा रन जो है वो स्कोर करने में कामयाब हुई थी, लेकिन तेरह रन से at the end of the day जो वेस्ट इंडीज की टीम है वो मैच हार गई थी। इसके अलावा इस ग्राउंड के ऊपर जो बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम है वो सात मैचेस जीत चुकी है और जो बैटिंग सेकंड करने वाली टीम है वो सिर्फ पांच मैचेस जीती है। चूंकि यहां पर ज्यादातर मैचेस क्वालिफायर राउंड के खेले गए, सो इसलिए ये स्टैट्स उतने जनाब कारगर साबित नहीं हो सकते जितने बाकी ग्राउंड्स के थे। और इसके अलावा इस ग्राउंड को जो व्हाइट बॉल फॉर्मेट है उसके हवाले से चेजिंग ग्राउंड के तौर पर देखा जाता है। विराट कोहली ने यहां पर बड़ी बेहतरीन परफॉर्मेंस जो है वो इंडियन टीम के लिए दी हुई है। इसके अलावा ये जनाब जो ग्राउंड है यहां पर ग्लेन मैक्सवेल ने एक सेंचुरी जो है वो भी दागी हुई है टी ट्वेंटी क्रिकेट के अंदर। और इसके अलावा जो एवरेज स्कोर है यहां पर वो बैटिंग फर्स्ट करते हुए एक सौ अट्ठावन रन और जनाब 8.21 यहां पर एवरेज रन्स पर ओवर है। So it is among the high score grounds in the Australia. और uh, इस ग्राउंड की जो बाउंड्री डायमेंशंस है अगर वो भी uh, जनाब देखी जाए तो एमसीजे जहां पर पाकिस्तान ने सीरीज का पहला मैच खेला था उससे ये रिलेट करते हैं और पाकिस्तान ने वहां पर जो बाउंसर्स हैं वो कर करके ऑस्ट्रेलियाई बैट्समैन जो है उनकी विकेटें हासिल की थी। सो पाकिस्तान के बॉलर्स चूंकि इस सीरीज में अभी तक बेहतरीन बॉलिंग कर चुके हैं, लास्ट मैच के अंदर भी पाकिस्तान के बॉलर्स ने बेहतरीन बॉलिंग की थी अपार्ट फ्रॉम Naseem Shah. सो जो चेंज बॉलिंग के अंदर पाकिस्तान का नजर आ रहा है मुझे वो नसीम शाह है और नसीम शाह की जगह पर मुझे जहांदाद खान जो है वो पाकिस्तान की प्लेइंग इलेवन के अंदर खेलते हुए नजर आ रहे हैं। इसके अलावा अगर पाकिस्तान की लास्ट मैच की परफॉर्मेंस को देखा जाए तो पाकिस्तान की बैटिंग टोटल नाकाम हुई और जिस तरह से पाकिस्तान के बैटिंग ऑर्डर जो है वो पहले दस ओवरों के अंदर चौका ही नहीं मार पाया था, तो आइडियल सिचुएशन अगर डिस्कस की जाए तो उसमें बाबर, रिजवान, साहबजादा फरहान, सलमान अली आगा, ये चारों खिलाड़ी जो हैं वो प्लेइंग 11 का हिस्सा बनते नहीं हैं। लेकिन चूंकि आइडियल सिचुएशन एग्जिस्ट नहीं करती पाकिस्तान क्रिकेट की जब बात की जाती है, तो सलमान अली आगा भी बैटिंग करते हुए दिखाई देंगे, बाबर और रिजवान भी बैटिंग करेंगे। हाँ, वाहिद जो चेंज बैटिंग ऑर्डर में हो सकता है वो मुझे लगता है कि साहबजादा फरहान की जगह पर हसीबुल्लाह खान को चांस दिया जा सकता है। सो इस सीरीज में पाकिस्तान जो है वो पंद्रह में से चौदह लड़कों को मेरे नजदीक जनाब चांस देगा और पंद्रहवां लड़का जो इरफात मिनहास है उसको यहां पर चांस नहीं मिलेगा। आगे जिम्बाब्वे टूर पर उनको जनाब जो पाकिस्तान की प्लेइंग 11 है उसका हिस्सा बनाया जाएगा। सो कल के मैच में जहांदाद खान पाकिस्तान के लिए डेब्यू कर सकते हैं और इसके अलावा जो जनाब साहबजादा फरहान हैं उनकी जगह पर हसीबुल्लाह खान प्लेइंग 11 के अंदर खेल सकते हैं। देन जनाब ये जो ग्राउंड है जहां पर पाकिस्तान वर्सेस ऑस्ट्रेलिया आखिरी मैच खेला जाना है, अगर इस ग्राउंड की जो वेदर कंडीशंस है उनकी बात की जाए तो जो एसीसीयू वेदर अपडेट देने वाली वेबसाइट है इनके मुताबिक यहां पर 79% तक जो क्लाउड कवर है वो रहेगा, लेकिन बारिश जो है वो पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के माबैन जब मैच खेला जा रहा होगा तो उसके दौरान नहीं बरसेगी और जो प्रोबेबिलिटी ऑफ परसेप्शन है वो सिर्फ तीन परसेंट है और तीन परसेंट ऑलमोस्ट ना होने के बराबर होती है। फिर जनाब चूंकि ओवरकास्ट कंडीशंस होंगी सो फास्ट बॉलर जो हैं वो पाकिस्तान के चार ही हमें मैच के अंदर खेलते हुए नजर आएंगे। इसके अलावा अब जनाब जाते जाते आपको बता दूं कि आकिब जावेद पाकिस्तान क्रिकेट टीम के हेड कोच कैसे बनने जा रहे हैं। सो जो पाकिस्तान ने इंग्लैंड के खिलाफ टेस्ट सीरीज जीती, उस टेस्ट सीरीज का जो वाहिद क्रेडिट गया वो ना नुमान को गया, ना साजिद खान को गया, ना कामरान गुलाम को गया जिन्होंने डेब्यू के ऊपर सेंचुरी स्कोर की, और ना ही जनाब जो सलमान अली आगा हैं उनको क्रेडिट दिया गया था, बल्कि सिर्फ और सिर्फ जो मीडिया ने हाईलाइट किया था वो आकिब बॉल था। हालांकि बाद में यह खबर सामने आई कि अलीम डार ने इनिशियली ये कहा था कि जो यूज सरफेस है उसी के ऊपर Pakistan versus England second test match Multan के अंदर खिला दिया जाए, लेकिन चूंकि मीडिया ने इनिशियली परसेप्शन ये बिल्ड की थी और फिर आकिब जावेद के अपनी जो जनाब सिलेक्शन कमेटी का मेंबर बनने से पहले की स्टेटमेंट थी जिसमें उन्होंने कहा था कि जो स्क्वायर है उसको रफ करें, इसके अलावा जनाब जो स्पिनिंग कंडीशंस हैं वो तरतीब दें। सो पाकिस्तान वो दो टेस्ट मैचेस जीत गया। फिर ऑस्ट्रेलिया में 22 साल के बाद पाकिस्तान को ओडीआई सीरीज के अंदर कामयाबी मिली। सो इस सब चीजों का जो क्रेडिट है वो आकिब जावेद को दिया जा रहा है और इसीलिए आकिब जावेद चूंकि सिलेक्शन कमेटी के अंदर एज अ चीफ सेलेक्टर तो काम नहीं कर रहे, लेकिन सबको पता है कि उनकी से सिलेक्शन कमेटी में सबसे ज्यादा है, सो इसी वजह से उनको अब हेड कोच जो है वो बनाया जा रहा है। और आ, मुझे लगता है कि समहाउ ये पाकिस्तान के लिए एक अच्छा फैसला जो है वो हो सकता है, लेकिन आ, कितना अच्छा होगा यह आने वाला वक्त बताएगा। This is it from today's episode. अगर आपको वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा, अपनी कीमती राय का इजहार लाजमी कीजिएगा और अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दें। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज।